है गाईज वेल्कम बेक टू अनादर वीडियो तो आप मेरा हाथ में देख सकते हो 12 वोल्ट 7.5 एंपेर बैटरी है तो इसे आज हम चार्ज करने वाले हैं एक Lumina Solar Charging Controller के मदद से लेकिन Solar Panel नहीं रहागा तो इधर में Solar Panel इस्तेमाल नहीं करूंगा लेकिन अच्छे तरह से बैटरी को फूल चर्ज कर देगा तो पहले Charging Controller और बैटरी को कनेक्ट करके में दिखा देता हूँ कैसे कैसे एे light ग्लो करता है तो आप देख सकते हो एह ओरंज कलर की कुछ लाइट जला हुआ है एह इंडिकेट कर रहा है कि 70% चार्ज से कम है तो यह पर मैं एक एडेप्टर यूज कर रहा हूँ लेकिन आप देख सकते हो आउटपुट 12V है तो इससे फूल चर्ज नहीं होगा इसलिए मैंने इस एडेप्टर को मोडिफाई करके 14V कर दिया तो अब देख सकते हो 14V है इसमें तो इससे हमारा पैटरी जो फूल चर्ज हो जाएगा तो दोस्तो अगर आपके पास एक सोलर कंट्रोलर और एक बैटरी है तो उसे चार्ज करने के लिए आपको सोलर पैनल जरूरत नहीं है आप श्रिफ एक DTH अडेप्टर लेके उसे मोडिफाई कर देना तो मोडिफाई करने के लिए आई बटन पर लिंक आएगा उसे देख के आप मोडिफाई कर सकते हो उस वीडियो में मैंने दिखाया कैसे वेरिवेल रेजिस्टर के मदद से आप वोल्टेज कम या ज्यादा कर सकते हो तो जरूर वीडियो देखना तो एडेप्टर के मदद से कैसे चार्ज होता है वो देखाता हूं तो बैटरी में फ्लाल 12 वोल्ट चार्ज है तो आप देख सकते हो कंट्रोलर के मिडिल वाले एलेडे में गिरिन लाइट जाल चुका है इसका मतलब सेवेंटी प्लास भोल्ट अभी बैटरी में हो गया तो इस बैटरी को अच्छे एक लूक देने के लिए मैंने एक केविनेट तेयर किया थुरह सा इंवर्टर के तरह लूक आता है तो इतना है था वीडियो में थैंक्यू फॉर वाचिंग तरह वाचिंग वाचिंग कि उलिए करो कि जलिए की बौिम जलिए करो